Good morning all of you, today I am going to start chapter 7, more addition and subtraction Students, इसमें हम स्टार्ट कर रहे हैं, getting started Now, Shruti has come to a fair with her father Shruti अपने पापा के साथ एक मेले में गई है Now, she want to play a game where she has to connect two or three numbers That adds up to 100, वहाँ पर वो एक game खेलना चाहती है और उसमें वो game ऐसा है कि वो two or three numbers को add करने पर कितनी total आनी चाहिए 100, now can you help Shruti to that she can win a prize तो आप Shruti की help करिये prize को जीतने में Now, यहाँ देखिए हमें एक chart दिया गया है Draw a line to connect two or three numbers that add up to 100 यहाँ पर हमें two or three numbers को add करना है जिसकी total कितनी हो जाए? 100 हो जाए जैसे कि एक हमें यहाँ पर करके बताया गया है यहाँ पर 50 plus 20 plus 30 मिला के कितना हो गया है? 100 तो इसी तरह से आपको यहाँ पर और भी numbers दिये गया है जिने add करना है जैसे अगर हमने 20 में कितना फर्स्ट रॉला अगर हम 20 में कितने numbers को add करते है कि हमारा answer इसमें कितना हो जाए? 100 तो students 20 में अगर हम यहाँ पर देखिए 20 में अगर हम इस 30 को add करते हैं तो यह कितना हो गया? 50 इस 50 में अगर हमने फिर 50 को add कर दिया तो कितना हो गया? 100 तो हमें इस तरह से इससे circle कर देना है ओके? Now next 10 है 10 में हम कितना add करेंगे? 10 में अगर हमने फिर से 30 को add कर दिया तो कितना हो गया? 40 और 40 में फिर हमने क्या add किया? 60 तो कितना हो गया फिर से? 100 Now अगर हमने 0 लिया 0 में हम 25 को add करते हैं तो यह हो गया 25 25 में फिर हमने 75 को add कर दिये तो ये हो गया आपका 100 So students, इसी तरह से हमें सारे numbers को add करके 100 लाना है Okay, जैसे अगर हमने 10, 10 में 90 को add कर दिया, तो कितना हो गया? ये 100 हो गया है इसी तरह से आपको कम से कम 2 और 3 numbers को add करके हमें answers लिखने हैं Clear students? Now, next one Next number हम क्या add करेंगे? देखिए, अगर हम 60 और 40 को add करते हैं तो ये हमारा कितना हो गया? 100 Next number के लिए देखिए हम यहाँ पर 45 और यहाँ पर 55 इन दोनों numbers को add करेंगे तो कितनी total हो जाएगी? 100 Okay students, तो हमने यहाँ पर जो add किया है, वही हमें यहाँ पर के दिखाया गया है, कि सबसे पहले 50 plus 20 plus 30 plus 100 इस तरह से लिखा गया है तो इसी तरह से हमने जो उपर बनाये हैं, उन्हें हम लिखेंगे ओके? जैसे फर्स्ट वाला हमने क्या बनाया था? 20 लिया था 20 में हमने किसे add किया है? यहाँ देखेंगे बेटा 20 में हमने add किया है 30 को और 30 में फिर add किया है हमने 50 को तो इसकी total क्या हो गई? 100 इसी तरह से हमें सारा लिखना है second B वाला 50 वाला लिखा हुआ है next हमने 10 को किया है 10 में कितना plus किया है? 10 में plus किया है 30 यह हो गया 40 में फिर 60 प्लस किये तो यह इसकी भी टोटल हो गई 100 नेक्स हमने 0 प्लस 25 प्लस 75 इसकी भी टोटल क्या हो गई 100 हो गई next वाला हमने 60 प्लस 40 किये तो कितना मिला 100 ओके ना 0 के बाद फिर हमने 10 में प्लस किया है 90 10 प्लस 90 is equal to 100 ओके ना नेक्स्ट वन इस लास्ट 45 प्लस 55 इस इक्वल तो 100 ओके स्ट्वेंज इसी तरह से हमें यह अपना कम्प्लीट करना है ओके क्लास, थैंक यू